हलो माई डेर स्ट्रीन वेलकम तो माई टूप चैनल देखिए दोस्तों यदि आप कक्षा दस्मी और बार्मी के अंदर और एमपी बोट के छात रहें तो देखिए आप बहुत गलत राजची के अंदर फसे वें क्योंकि जहां पर हमारे मानने मुक्मंत्री जी ने ये उनके ट्विटर पर ये नोटिस जारी किया था कि 26 अप्रेल को ये निर्णाय हुआ क्या निर्णाय हुआ कुछ भी निर्णाय नहीं हुआ देखिए यहां पर आपके पास ये लेटर है उपरोक्त के अनुक्रम में सूचित किया जाता है कि मंडल की हाई स्कुल परिक्षा के संब में विकल्पों पर विचार किया जा रहा है कक्षे दस्वियों और बार्वी की परिक्षाओं के संब्द में निर्णाय लिया जाकर शिक्र अवगत कराया जाए तो मेरे एक बास समझ में नहीं आती कि आप एक निर्णाय नहीं ले सकते आपने बच्चों को पूरे सालवर दाउट में रखा और अभी भी आप डाउट में रख रहा हैं आप ऐसी इस्तिती बनी हुए है कि बच्चे पढ़े या नहीं पढ़े पूरा आपने माइंड डायवर्ट करके रख दिया अरे भाई सीधा एक डिसिजन ले लो कि हाँ एक्जाम ले रहा है बात खतम हो गई एक्जाम नहीं लेना तो मत लेना तो बतलब कोई एक डिसिजन तो दो बच्चों को करना क्या है इसी की संबने बच्चों में ने कांदोलन चलाया था संड़े के दिन तो उसकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी वहां पर आप उसको जादा से ज परिक्षा में संबन में विविन ने विकल्पों पर विचार किया जा रहा है अभी तक विचार किया जा रहा है बड़े अफसोस की बात है कि अक्षा दस्वी और बार्मी की परिक्षाओं के संबन में निर्णा लिये जाने के बाद शुक्र अवगत कराया जाएगा तो दो की बास लिका है मदब प्रदेश बोर्ड हाई स्कुल परिक्षा 2021 को रद कर दिया गया है और स्टूडेंट को सी बीएस सी के तर्च पर इंटरनल असिस्मेंट के अधार पर प्रिमोट किया जाएगा और इस रिपोर्ट के अनुसार हायर सेकेंटी परिक्षाओं को लेकर फ्र प्रिमोट को सला दी जाती है कि बोर्ट के ऑफिसली विवसाइट पर समय समय पर विजिट करते हैं मुझे बड़े अफसोस के साथ दुख के साथ ही कि मैं बताना चाहता हूं आप लोगों को कि आजकल मतलब मैं बता नहीं सकता इस तरीके से बच्चों के साथ अन्याय हो र करते है